ये लर्का सुन्दर लर्कियों को मार कर उनके शरीर से पफ्यूम बनाता है, जीन एक लर्की को अगवा करके उसे जान से मार देता है, और उसके शरीर से पफ्यूम बनाने लगता है, इसी तरह से वो कई लर्कियों को मार देता है, लर्कियों के गायब होने से पूरे गाम में देहशत का माहौल बन जाता है। सभी लोग अपने घरों में ताले लगा लेते हैं। परंटु गाव वालों को ये पता चल जाता है कि यह काम जीन का है तो सिपाही उसे पकड़ लेते हैं और उसे मौत की सजा सुनाई जाती है। यहां आने से पहले जीन अपने शरीर पर पफ्यूम लगा लेता है जो उसने लर्कियों को मार कर बनाया था जिससे जलाद उसके पैरों में गिर जाता है और उससे माफी मानने लगता है। जीन उस पफ्यूम को एक रुमाल में लगा कर हवा में लहराने लगता है जिससे आसपास के सभी लोगों को ये खुश्बू आने लगती है सभी लोग मूड में आ जाते है और वो खुले में ही अपना कारेक्रम शुरू कर देते है और जीन मौका देखकर वहां से निकल जाता है परंतु कुछ समय बाद उसे अपनी गलती का एहसास होता है और वो सारा पफ्यूम अपने सर पे उडेल लेता है जिससे आसपास खड़े सभी लोग उसकी तरफ आकरशित हो जाते है और उस पर तूट पड़ते हैं जिससे वो मर जाता है